हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका चैनल Share Bazar with Ayush. और दोस्तों इस वीडियो में चर्चा करने वाले हैं ड्रीम फोक सर्विसेज के आज के आईपीओ के डे सेकंड ऑफ subscription के बारे में। तो दोस्तों आज दूसरा दिन था और आज दूसरा दिन भी अब आपको ख़त्म होता हुआ देखने को मिल गया है। तो आज टोटल कितना subscription आता हुआ देखने को मिला है, कल ही देखिए पूरी तरह से बिक चुका था और आज भी subscription बहुत चौंकाने वाला है, बहुत शानदार ये कह सकता हूँ कि आपको subscription आता हुआ देखने को मिल रहा है। और आज सबसे ज़्यादा जिन्होंने चौंकाया है वो है रिटेलर्स। रिटेलर्स का दोस्तों जो आज आंकड़ा निकल के आया है वो डेफिनेटली बहुत इंप्रेसिव है। तो वीडियो को पूरा देखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है because इस वीडियो में बात करेंगे सबके डिटेल में बारे में। तो ज़रूर दोस्तों यहाँ पे वीडियो को पूरा देखिएगा। अगर आप दोस्तों चैनल से पहली बार जुड़े हो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अगर आपको ये वीडियो बढ़िया लगे तो वीडियो को लाइक करके और चैनल को सब्सक्राइब करके आप ज़रूर जाइएगा। So friends, Dreamfolks services IPO आज दूसरा दिन भी आपको ख़त्म होता हुआ देखने को मिल गया। सेकंड डे था आज और अब कल याद रखिएगा इसका ओनली लास्ट डे है, ट्वेंटी सिक्स ऑफ अगस्त है कल, और कल दोस्तों इसका लास्ट डे रहता हुआ देखने को मिलेगा। कल के बाद आप नहीं लगा पाएंगे इसमें, याद रखिएगा। अब अगर देखें आईपीओ का प्राइस बैंड तो तीन सौ छब्बीस रुपये का प्राइस बैंड है, तीन सौ आठ रुपये, तीन सौ दस रुपये, तीन सौ बारह रुपये, बाईस रुपये, किसी का भी नहीं लगाना है आपको। आपको जो प्राइस बैंड सेलेक्ट करना है आईपीओ में लगाते टाइम वो सिर्फ करना है three twenty six times, because IPO fully subscribe हो चुका है। तो जो आईपीओ के शेयर आपको मिलेंगे वो हायर प्राइस बैंड पे मिलेंगे, ओके। और हायर प्राइस बैंड क्या है वो थ्री ट्वेंटी सिक्स है, तो उस पर मिलेगा, ठीक है। दो रुपये की फेस वैल्यू दोस्तों इस आईपीओ की। पाँच सौ बासठ करोड़ का इशू था, लेकिन इसमें से कुछ पोर्शन जो था वो एंकर ले गए, और एंकर इतना ले गए कि बचा कितना, पाँच सौ बासठ करोड़ में से मात्र तीन सौ नौ करोड़, सिर्फ तीन सौ नौ करोड़ है। तीन सौ नौ करोड़ में से भी अगर हम बात करते हैं रिटेलर्स को तो इसका सिर्फ अट्ठारह परसेंट यानी चौपन करोड़ रुपए के शेयर्स दिए गए। तो आप समझ लीजिए जो पाँच सौ बासठ करोड़ का इशू आया था उसमें से आपको कितना मिल रहा है, नहीं रिटेल कैटेगरी को कितना मिल रहा है, ओनली फिफ्टी फोर करोड़। तो ये बात इंपॉर्टेंट है। बीएसई एनएसई दोनों पे लिस्ट होता हुआ देखने को मिलेगा। फोर्टी सिक्स शेयर्स आपको मिलेंगे दोस्तों, याद रखिएगा, एक लॉट के अंदर। अभी आप समझ लीजिए कैटेगरी वाइज ऑफरिंग, क्यूआईबी इसको फिफ्टी फोर परसेंट दिया गया है, एनआईएस को twenty seven point two seven percent दिया गया है। एनआईएस में दो है जिसमें से जो मोर देन टेन लाख है उनको एटीन परसेंट एंड जो लेस देन टेन लाख है वो nine point zero nine percent. Retailers को दोस्तों eighteen point one eight percent, छप्पन करोड़, चौपन नहीं था, छप्पन करोड़ दोस्तों यहाँ पर दिया गया है। एंड टोटल मिलाकर तीन सौ नौ करोड़ रुपए का शेयर्स जो है वो ऑफर किया गया है इन सबको मिलाकर। पाँच सौ बासठ करोड़ का था, पाँच सौ बासठ करोड़ में से कुछ पोर्शन एंकर ले गए और बचा कितना, तीन सौ नौ करोड़। अब दोस्तों कल जो subscription आता हुआ देखने को मिला था पहले दिन वो मात्र वन पॉइंट नाइन सिक्स परसेंट था। वन पॉइंट नाइन सिक्स में से आप देखेंगे तो रिटेलर्स ने अच्छा खासा पैसा लगाया था कल, सेवन पॉइंट नाइन थ्री टाइम्स। अब देखिए रिटेल का पोर्शन ही अट्ठारह परसेंट का है, तो अट्ठारह परसेंट जल्दी बढ़ जाता है, तो seven point nine three times कल रिटेलर्स ने लगाया था। एनआईएस ने one point three nine times, Q I B point two five times. N I S Q I Bs कभी भी पहले दू, पहले दूसरे दिन पैसे नहीं लगाते हैं। एन आई एस चलिए दूसरे दिन थोड़ा थोड़ा पैसा करके लगाना चालू कर देते हैं, बट क्यू आई बीज बिल्कुल नहीं लगाते हैं। और टोटल कल मिलाकर subscription आता हुआ देखने को मिला था कितना, वन पॉइंट नाइन सिक्स टाइम्स।
अब बात करते हैं आज के SPRIPTION के बारे में। आप फिगर याद रखिएगा कल का दो टाइम्स कर लीजिए, ठीक है। आज कितना आता हुआ देखने को मिला है, अब बात करते हैं। तो सबसे पहले देखिए क्यू आई बीज को, तो क्यू आई बीज ने टोटल मिलाकर कल पॉइंट टू फाइव लगाया था, आज पॉइंट सिक्स जीरो टाइम्स लगाया है। तो क्यू आई बीज ने थोड़ा बहुत पैसा तो लगाया है, बट अभी भी फुल्ली सब्सक्राइब उनके तरह नहीं हुआ है। बट ये आपको कह सकता हूँ कि कल जब आप देखेंगे ना क्यू आई बीज का पैसा लगते हुए, तो सबसे ज़्यादा फिगर भी इनका हो सकता है, राइट। तो क्यू आई बीज चिंता मत करिए, बहुत अच्छा पैसा लगाते हैं। अब N I Is, N I Is ने कल ज़्यादा पैसा नहीं लगाया था, लेकिन आज अगर आप देखेंगे कंपेरेटिवली बहुत ज़्यादा इनकी बिड्स आई है, 8.40 टाइम्स टोटल। और अगर इसको मैं ब्रेकअप वाइज बताऊं तो ओवरऑल जिन्हों की बिड 10 लाख से बिलो की है उन्होंने 9.12 टाइम्स, और जिनकी बिड 10 लाख से ज़्यादा की है उनकी 8.04 टाइम्स। इतना SPRIPTION उनके द्वारा आ चुका है। और टोटल एन आई एज ने कितना लगाया है दोस्तों, 8.40 टाइम्स। लेकिन सबसे चौंकाने वाला फिगर किसका है, कल तक रिटेलर्स ने लगाया था 8 टाइम्स, ठीक है, कितना टाइम्स, 8 टाइम्स, मैं आपको राउंड ऑफ करके बता रहा हूँ। और आज अगर आप रिटेलर्स का देखेंगे तो टोटल 19.10 टाइम्स, 19 टाइम्स दोस्तों रिटेलर्स के द्वारा ये आप समझ लीजिए सब्सक्राइब कर दिया गया है। तो SPRIPTION जिस प्रकार का निकल के आ रहा है, डेफिनेटली अलॉटमेंट के जो चांसेस है वो इस प्रकार से रहेंगे। अभी अभी अगर आप सेकंड डे में देखेंगे, कल का फाइनल डे बचा है, तो रिटेलर्स का इस प्रकार से है कि हर 19.10 में से अभी एक जने को ये आईपीओ मिलने वाला है। तो बिल्कुल मुश्किल होने वाला है और कल का दिन भी बाकी है, तो आप मान के चलिए रिटेलर्स का फिगर काफ़ी बढ़ सकता है यहाँ से भी, और हो सकता है कि 30 टाइम्स तक भी चले जाए। तो बिल्कुल यहाँ पर SPRIPTION तो बेहद तगड़ा आता हुआ देखने को मिल रहा है, बेहद शानदार आता हुआ देखने को मिल रहा है। एंड टोटल SPRIPTION आप देखेंगे तो आज हो चुका है 6.09। कल तक कितना था, 2 टाइम्स, आज कितना हो गया, 6 टाइम्स, 3 टाइम्स ज़्यादा आ चुका है कल से। सो आप समझिए कि SPRIPTION इतना क्यों आता हुआ देखने को मिल रहा है, because IPO बहुत बढ़िया है। देखिए आईपीओ बढ़िया होगा तो पैसा आएगा। आप कल देखेंगे तो क्यू आई बीज ने बहुत कम लगाया था, आज चलिए क्यू आई बीज को छोड़ देते हैं, एन आई एस ने 1.39 लगाया था, आज 8.40 हो गया। रिटेलर ने 7.93 लगाया था, 19.10 हो गया। कल तक मात्र 2 टाइम्स हुआ था, आज 6 टाइम्स हो गया। कल यह फाइनल फिगर अगर आप देखेंगे तो हो सकता है कि कल ये आपको 60 टाइम्स, 70 टाइम्स, 80 टाइम्स भी होता हुआ देखने को मिल जाए, कुछ भी हो सकता है। कल मैं इसका वीडियो 2:30 पे भी लगा दूंगा, बना दूंगा कि 2:30 तक की हमारी स्ट्रैटेजी क्या है। वैसे मैं आपको यही कहने वाला हूँ कि डेफिनेटली फ्रेंड्स ये कंपनी दमदार है, तो आईपीओ के अंदर अप्लाई करके चल सकते हैं। आईपीओ बहुत बढ़िया करता हुआ देखने को मिलेगा। याद रखिएगा जब भी कोई इंटरेस्टिंग स्पेस की कंपनी आएगी, तो इंटरेस्टिंग स्पेस की जब भी कोई कंपनी आपको आती हुई देखने को मिलेगी तो वहाँ पर पैसा आएगा। आपने नहीं सुना होगा कि कोई लॉन्च सर्विसेज जो एयरपोर्ट में देती है उसका शेयर है हमारे इंडिया में, नहीं है, राइट। तो जब भी दोस्तों ऐसी कंपनीज आएगी, एक टाइप की मोनोपॉली अभी, तो फ्रेंड्स डेफिनेटली पैसा बनता हुआ जो देखने को आपको मिल रहा है वो अच्छा बनेगा। मुझे लगता है कि कम से कम लिस्टिंग गेन यहाँ पे पैंतीस से पैंतीस परसेंट के होने चाहिए। अगर अभी ग्रे मार्केट यहाँ पे चेक करें तो अभी ड्रीम फोक्स का सेवेंटी सिक्स रुपीज़, कितना seventy six rupees grey market चलता हुआ देखने को मिल रहा है। Seventy six rupees grey market ठीक ही देखने को मिलता है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। SUBSCRIPTION देखिए दिन ब दिन बढ़ता जा रहा है। कल का दिन इंपॉर्टेंट है, ये बात ध्यान रखिएगा, कल लास्ट डे है, तो कल मेरे सलाह तो यही होगी कि डेफिनेटली आईपीओ के अंदर अप्लाई करके चले। मिलना ना मिलना वो डेफिनेटली हमारे हाथ में नहीं है, लेकिन अगर हम अप्लाई नहीं करेंगे तो बिल्कुल ही नहीं मिलेगा। तो ये बात इंपॉर्टेंट है। बाकी मैं जैसे मैंने कहा कि 230 पे हमारी फाइनल स्ट्रेटेजी आ जाएगी, वैसे मेरी कोई स्ट्रेटेजी ज़्यादा बदलने नहीं वाली है। मैं आपको ये कहूँगा कि मेरे तरफ से तो यही है कि आप ज़रूर इस आईपीओ में अप्लाई करके चलें। जो 326 का आईपीओ है वो 402 तक अभी लिस्ट होता हुआ देखने को मिलने वाला है एंड डेफिनेटली यहाँ से मुझे लगता है कि और ऊपर ही लिस्ट होता हुआ देखने को मिलेगा। बाय द टाइम इसका जो ग्रे मार्केट भी है प्लस जो SUBSCRIPTION है वो बढ़ता हुआ ही देखने को मिलने वाला है। तो बिल्कुल आईपीओ बढ़िया करता हुआ देखने को मिलेगा। बाकी यहाँ पर ओवरऑल स्ट्रैटेजी सेम है। इंपॉर्टेंट बात क्या है, जैसा मैंने आपको कहा प्राइस बैंड का ध्यान रखिएगा, ये बहुत लोग गलती कर जाते हैं। तीन सौ छब्बीस रुपये का ही प्राइस बैंड लगाइएगा अगर आप आईपीओ के अंदर अपनी एप्लीकेशन अप्लाई कर रहे हैं तो। क्या कर रहा हूँ मैं, 326 का। आप ये मत सोचिएगा कि 308 से 326 की रेंज है तो मैं 308 पे चूज़ कर देता हूँ या 310 पे चूज़ कर देता हूँ, नहीं। अगर आप वो चूज़ करेंगे तो आपको आईपीओ मिलने की संभावना बिल्कुल जीरो हो जाएगी, आपका फॉर्म बाद में रिजेक्ट हो जाएगा because IPO is now fully subscribe. Fully subscribe का मतलब क्या होता है कि आईपीओ मोर देन 100% भर चुका है। तो 100% क्या होता है, फिर आपको जो आईपीओ का प्राइस बैंड मिलता है वो अपर प्राइस बैंड मिलता है। तो ये बात इंपॉर्टेंट है। ओवरऑल SUBSCRIPTION बेहद तगड़ा निकल के आ रहा है एंड ड्रीम फोक्स में हमारी सलाह तो यही है कि डेफिनेटली यहाँ से अप्लाई करके चले। आईपीओ बढ़िया है, कंपनी बढ़िया है, पैसा बनाकर देगी। तो फ्रेंड्स इस वीडियो में इतना ही था। होप सो आपको वीडियो बढ़िया लगा होगा। अगर लगा तो लाइक कर देना। चैनल से पहली बार अगर आप जुड़े हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर देना। Thank you friends for watching this video.